कैसे हैं आप साब I hope you are all doing great तो आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ पोलराइड एडिटिंग जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं आज हम कुछ इसी तरह की एडिटिंग करने वाले हैं अगर आप मेरे चैनल पर नियू है तो फटे फटे से सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक कीजिए सब को न्य वीडियो के अपडेट मिलती रहे हैं और वीडियो पसंट है तो लाइक ज़रूर करें तो चलिए शुरू करते हैं इस फोटो के एडिट यह से कि यह एंड वालपेबर लिया है इसे जूम करेंगे अपने फोटो के स्थाइस के एकोर्डिग then erase पर क्लिक करके बाक्राउंड पर क्लिक करेंगे क्योंकि मैं सिब बाक्राउंड पर ही वालपेपर चीए दें डून करना है इंद क्लिक करेंगे आंड पोलराइट मैंने पोलराइट सेट कर लिया है अब डन करना है देन स्टिकर पर क्लिक करेंगे और फिर सेम वाल पेपर लेंगे वोडन वाल पेपर और उसे सेलेक्ट करेंगे देन उसे जूम करना है इरेसपे लीक कर congressional किरेंगे और जहांपर ओवर्लाइप ओर जैसे पोलराइट के ऊपर तो वहां पर हम हम रियेंगे करेंगे और जो पोलराइट के बाः कौर पोशन है वहांपर हमें रीस्टोर करना है वाल पेपर जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से अब में हमें रिस्टोर करना होगा पोलर राइट के जो बाहर का पोर्शन है उसारा हमें रिस्टोर करना होगा बस हाथ को छोड़ देना है इसे काफी जूम करके देखना होगा क्योंकि कभी कभी क्या होता है जैसे हम रिस्टोर करते तो वह पोलराइट के उपर ही रिस्टोर हो जा रहा है तो उससे हमें इरेज भी करना पड़ेगा तो इसे काफी जूम करके देखना पड़ेगा आपको कहां पे रिस्टोर कर रहे है कहां पर erase कर रहा है एंड रिस्टोर करने के बाद हमारी फोटो कुछ इस तरह से दिखेगी then done करना है then effect पे click करेंगे and black and white select करेंगे then erase पे click करना है and person select करना है क्यों कि सिफ हमें person पे एडिटिंग चाहिए then poll right का जितना portion है वह हमें black and white में ही चाहिए तो जो poll right में आपको color दिख रहा है उस से आपको restore करना है वापस से black and white में अगर आपको एडिटिंग से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंता है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू